नमस्कार, मैं हूँ समेती जहा, दस उत्रधार पर आपका स्वागत है। तो आईए सुनते हैं जनेंद्र कुमार द्वारा लिखी गई कहानी खेल। बाली का अपने पैर पर रेत जमा कर और थोप थोप कर एक भाड बना रही थी। सोचती जाती थी, इसके उपर मैं एक कुटी बनाऊंगी, वह मेरी कुटी होगी। और मनोहर? नहीं, वह कुटी में नहीं रहेगा, बाहर खड़ा खड़ा भाड में पत्ते जोकेगा। जब वह हार जाएगा, बहुत कहेगा, तब मैं उसे अपने कुटी के भीतर लेलूँगी। मनोहर उधर पानी से हिल मिलकर खेल रहा था। उसे क्या मालूम कि यहां अकारण ही उस पर रोश और अनुग्रह किया जा रहा है। बालीका सोच रही थी, मनोहर कैसा अच्छा है, पर वह दंगा ही बड़ा है, हमें छेड़ता ही रहता है। अब के दंगा करेगा, तो हम उसे कुटी में साजी नहीं करेगे। साजी होने को कहेगा, तो उससे शर्ट करवा लेंगे, तब साजी करेंगे। बालीका सुर्बाला सात्वे वर्स में थी, मनोहर कोई उससे दो साल बड़ा था। बालीका को अचानक ध्यान आया, भाड़ की छट तो गरम हो गई होगी, उस पर मनोहर रहेगा कैसे। फिर सोचा, उससे मैं कह दूंगी, भाई, छट बहुत तप रही है, तुम जलोगे, तुम मत आओ। पर वह अगर नहीं माना, मेरे पास बैठने को आया ही, तो मैं कहूंगी, भाई, ठहरो, मैं ही बाहर आती हूँ। पर वह मेरे पास आने के जिद करेगा क्या? जरूर करेगा, वह बड़ा हटी है, पर मैं उसे आने नहीं दूंगी, बेचारा तपेगा, भला कुछ ठीक है, जादा कहेगा, तो मैं धक्का दे दूंगी, और कहूंगी, अरे, जल जाएगा मूर्ख। यह सोचने पर उसे बड़ा मजा सा आया, पर उसका मुह सूख गया, उसे मानो सचमुझी धक्का खाकर मनोहर के गिरने का हास्योत पादक और करुण द्रिश सत्य की भाती प्रत्यक्ष हो गया, बालिका ने दो एक पक्के हाथ भाड़ पर लगा कर देखा, भाड़ अब बि धीरे धीरे भाड़ के नीचे से खीच लिया, इस क्रिया में वह सचमुझ भाड़ को पुचकारती सी जाती थी, उसके पाउं ही पर तो भाड़ टिका है, उसी का आसरे हट जाने पर बिचारा कहीं तूट ना पड़े, पैर साफ निकालने पर भाड़ जब जब ज़यो का त यो और टिका रहा, तब बालीका एक बार आलाद से ना चुथी, बालीका एक बार गी ही बेवपूफ मनोहर को इस अलोकिक चातुरी से परिपूर्ण भाड़ के दर्शन के लिए दोड़ कर खीच लाने को उद्यत हो गई, मुर्ख लड़का पानी से उलज रहा है, यहां कै ऐसी जवर्दस्त कारगुजारी हुई है, सो नहीं देखता, ऐसा पक्का भार उसने कहीं देखा भी है, पर सोचा, अभी नहीं, पहले कुटी तो बना लूँ, यह सोचकर बालीका ने रेट की एक चुटकी ली और बड़े धीरे से भार के सिर पर छोड़ दी, फिर दूसरी फिर तीसरी, फिर चौथी, इस प्रकार चार चुटकी रेट धीरे धीरे छोड़ कर सुरबाला ने भार के सिर पर अपनी कुटी तयार कर ली, भार तयार हो गया, पर पडोस का भार जब बालीका ने पूरा-पूरा याद किया, तो पता चला एक कमी रह गए, धुआ कहां से निकलेगा, तनिक सोच कर उसने एक सीख टेड़ी करके उसमें गाड़ दी, बस ब्रमान का सबसे संपूर्ण भाड और विश्व की सबसे सुन्दर वस्तु तयार हो गए, वह उस उजड मनोहर को इस अपूर्व कारीगिरी का दर्शन कराएगी, पर अभी ज़रा थोड़ा देख तो और ले। मनोहर ने बाला की द्रिस्ती कानुसरन कर देखा, स्री मतीजी विल्कूल अपने भाड में अटकी हुई है, उसने जोर से कहा लगाकर एक लात में भाड का काम तमाम गर दिया, ना जाने क्या किला फता किया हूँ, ऐसे गर्व से भरकर निर्दई मनोहर चिल लाया, सुर्रो रानी मूह खड़ी थी, उनके मूह पर जहां अभी परम विशुद्ध रस था, वहां एक शुन्य फैल गया, रानी के सामने एक स्वर्ग आखाडा हुआ था, वह उनी के हाथों का बनाया हुआ था, और वह एक व्यक्ति को अपने साथ लेकर उस स्वर्ग की एक-एक मनोरमत और स्वर्गेता को दिखलाना चाहती थी, हाँ, हाँ, वही व्यक्ति आरग और उसने अपनी लात से उसे तोड़ फोल डाला, रानी हमारी बड़ी व्यथा से भर गई, हमारी विद्वान पाटकों में से कोई होता, तो उन मुर्खों को समझाता, यह संसार छन भंगुर है, इसमें दुख क्या और सुख क्या, जो जिससे बनाया गया है, वह उसी में ले हो जाता है, इसमें शोक और उद्वे की क्या बात है, यह संसार जल का बुद्बुदा है, बुद्बुदा किसी रोज फूट कर जल में ही मिल जाएगा, फूट कर जल में मिल जाने में ही हो जाएगा इससे तू किसलिए व्यर्थ वैथा सह रही है रेत का तेरा भाण च्छनिक था च्छन में लुप्थ हो गया रेत में मिल गया इस पर खेद मत कर इससे शीक्छा ले जिसने लात मार कर तोड़ा है वह तो परमात्मा का केवल साधन मात्र है परमात्मा तुझे नव आदी आदी पर विचारी बालिका कर दुर्भागे कोई विज्य धिमान पंडित तत्वो पदेश के लिए गंगा तड़ पर नहीं पहुँच सका हमें यह भी संदे है कि सुर्री एकदम इतनी जड़ मुर्खा है कि यदि कोई परूबकार रत पंडित परमात्मा वहां पहुचकर उपदेश देने भी लगते तो वहां उनकी बात को नहीं सुनती और ना समझती पर अब तो वहां निर्बुद्धी शठ मनोहर की सिवा कोई नहीं है और मनोहर विश्वतत्त्यों की एक भी बात नहीं जानता उसका मन ना जाने कैसा हो रहा है कोई जैसे उ भीतर भीतर मसोली डालता रहा है लेकिन उसने बनकर कहा सुर्री धुद्पगली रूटती है सुर्बाला वैसे ही खड़ी रही सुर्री रूटती क्यों है बाला तनिक ना हिली सुर्री सुर्री ओ सुर्री अब बनना ना हो सका मनोहर की आवाज हठात कमपी से निकली स्वर के इस कंपन का सामना शायद उससे ना हो सका। सुरी ओ सुरिया मैं मनोहर हूँ मनोहर मुझे मारती नहीं। यह मनोहर ने उसके पीछ पीछे से कहा और ऐसा कहा जैसे वह यह प्रकट करना चाहता है कि वह रो नहीं रहा है। हम नहीं बोलते। बालिका से बिना बोले रहा न गया। उसका भाल शायद स्वर्ग विलीन हो गया। उसका स्थान और बाला की सारी दुनिया का स्थान कापती हुई मनोहर की आवाज ने ले लिया। मनोहर ने बड़ा बल लगा कर कहा। सुर्री मनोहर तेरे पीछे खड़ा है। वह बड़ा दुस्ठ है। बोल मत पर उस पर रेत क्यों नहीं फेंक देती। मार क्यों नहीं देती। उसे एक थपड लगा। वह अब कभी कसूर नहीं करेगा। बाला ने कड़कर कहा। चुप रहो। चुप रहता हूं पर मुझे देखोगी भी नहीं। नहीं देखते। अच्छा मत देखो, मत ही देखो। मैं अब कभी सामने ना आओंगा। मैं इसी लायक हूँ। कह दिया तुम से तुम चुप रहो। हम नहीं बोलते। पालिका में व्यथा और क्रोध कभी का खत्म हो चुका था, वह तो पिखल कर बैह चुका था, यह कुछ और ही भाव था, यह एक उल्लास था जो ब्याज कोप का रूप धर बैठा था, दूसरे सब्दों में यह स्त्रित्व था, मनोहर बोला, लो सुरी मैं नहीं बोलता, मैं बैठ जाता हूँ, यहीं बैठा रहूँगा, तुम जब तक ना कहोगी, ना उठूंगा, ना बोलूँगा, मनोहर चुप बैठ गया, कुछ चण बाद हारकर सुर्बाला बोली, हमारा भाड क्यों तोड़ा, हमारा भाड बना के तो, लो अभी लो, हम वैसा ही लेंगे, वैसा ही लो, उससे भी अच्छा, उस पे हमारी कुटी थी, उस पे धुएं का रास्ता था, लो सब लो, तुम बताती जाओ, मैं बनाता जाओ, हम नहीं बताएंगे, तुमने क्यों तोड़ा, तुमने तोड़ा, तुम ही बनाओ, अ लो, भाड बन गया, बन गया, हाँ, धुवे का रास्ता बनाया, कुटी बनाई, सो कैसे बनाओ, बताओ तो, पहले बनाओ, तब बताओंगी, भाड के सिर पर एक सींक लगाकर और एक एक पत्ते की ओट लगाकर कहा, बना दिया, तुरंत मुढकर सुर्बाला ने का, अच्छा दिखाओ, सींक ठीक नहीं लगी जी, पता ऐसे लगेगा, आदी आदी, संशोधन कर चुकने पर मनोहर को हुकुम हुआ, थोड़ा पानी लाओ, भाड के सिर पर डालेंगे, मनोहर पानी लाया, गंगा जलसे कर पात्रों द्वारा वह भाड का विशे करना ही चाहता था, कि सुरा रानी ने एक लाद से भाड के सिर को चकना चूर कर दिया, सुर्वाला रानी हसी से ना चूठी, मनोहर उत्फूलता से कहा लगाने लगा, उस निर्जन प्रांत में वह निर्मल शिशू हास से रव लहरें लेता हुआ व्याप्त हो गया, सुरज महाराज बालकों जैसे लाल-लाल मुह से गुलाबी-गुलाबी हसी हस रहे थे, गंगा मानो जान बूच कर किलकारियां भर रही थी, और वे लंबे उचे-उचे दिगज पेंड दार्षनिक पंडितों की भाती, सब हास्य की सार शुन्यता पर मानो, मन ही मन गंभीर तत्वा लोचन कर, हसी में भूले हुए मुर्खों पर थोड़ी दया बखाना चाह रहे थे। इसे लाइक भी कर दीजे, आभार!